Hello guys, good morning all of you. कैसे हैं आप सभी लोग? स्वागत है आपका एक नए ब्लॉग में। वैसे हो रही है स्कूल के लिए रेडी, बट
करूँगा।
वैसे रेडी है स्कूल के लिए।
हाँ हाँ।
आज की तबीयत थोड़ी सी ख़राब है ना, इसलिए इसे स्कूल नहीं भेज रहे हैं और इसकी क्लास चलेगी छत पे। अब इसका लंच पैक भी मैंने रेडी कर दिया था, लेकिन अब इसकी तबीयत ख़राब है तो इसका लंच भी अब घर ही में होगा, क्लास भी घर ही में चलेगी।
खुश होके जाना है, खुश होके जाना, ठीक है। vaishu तो अच्छी है, देखा स्कूल जाती है रोज।
तबीयत खराब है।
आज तबीयत खराब है, आज इसकी क्लास छत में चलने वाली है।
हाँ हाँ, छत में है, छत में जा रही है तुम?
छत में हम्म छत में जा रही है।
अरे मैंने ड्रेस में
इसकी क्लास स्कूल में छत में चलने वाली है।
हाँ।
आज क्या करेगा यहाँ? पढ़ाई करेगा? अच्छा, स्कूल क्यों नहीं गया?
आज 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 तबीयत खराब है।
क्या खराब है?
तबीयत
क्या तबीयत में क्या हो गया?
तबीयत खराब है।
क्या हो रखा तबीयत को?
मैं बोल रहा हूँ तबीयत खराब है।
अरे तबीयत क्या हो गया तेरे? क्या क्या खराब है? बुखार आ रखा है, सर्दी जुकाम हो रखा है, जुकाम हो रखा है, बुखार आ रखा है,
जुकाम हो रखा है और तबीयत खराब है।
तबीयत खराब है। अच्छा।
आज का मौसम देखिए बिल्कुल साफ है, बहुत मस्त सी खिली खिली धूप है आज। देखिए vaishu की चल रही है यहाँ पे क्लास।
काम कर।
वैष्णवी चलो कार। पहले बताओ आप स्कूल क्यों नहीं गए आज?
अभी तबीयत खराब है।
तबीयत खराब है?
हाँ, सर्दी आ रही है।
अच्छा, सर्दी आ रही है, अच्छा ठीक, कोई नहीं, ठीक हो जाएगा। हाँ आज धूप में बैठो, ठीक हो जाएगा।
हाँ, C for cat, D for dog, P for fruit.
Fish for fruit fish,
Fruit भी होता है, मछली भी होती है।
हाँ गुड।
एफ फॉर शाबाश।
क्या कहते हैं, मैंने इसे शिकार करना, पहले मैंने एफ फॉर फिश शिकार रखा था इसको, उस किताब में फ्रूट है तो ये करने, ये फिश फॉर फ्रूट कहती है सीधे। <laughs>
ई फॉर बोला।
चलो vaishu आप पढ़ाई करना और मैं नीचे काम करने जा रही हूँ। ओके, थोड़ी देर में आऊँगी। हाँ, ये रेडी है हमारे गर्मा गर्म आलू के पराठे और बच्चों के लिए ये मैंने आलू की रोटी बना रखी है बिना ऑयल घी के।
मम्मी को डायरी थी पहले
देखो ये छोटी के हाल है। vaishu मैं खिलाती हूँ आपको। हाँ,
ये क्या कह रही है? सब है टेटा टेटा टेटा। अभी थोड़ा भोजन में ना पतली होती क्यों जिसके।
उसके बाद ये है शाम का वीडियो। शाम को मैंने मशरूम काट के गर्म पानी में, बॉयल पानी में डाल दिया है। पापा कह रहे थे कि ना तुम लोग प्याज अच्छे से नहीं भूनते हो, इसलिए आज ग्रेवी मैं बनाऊंगा, फिर बाकी की प्रोसेस तुम करना। पापा का तरीका थोड़ा अलग है। पहले प्याज भूना पापा ने अच्छे से, फिर प्याज को अच्छे से भूनने के बाद उसमें लहसुन और अदरक डाला और उसके फिर उस उसको थोड़ा सा चलाने के बाद फिर उसमें टमाटर डाला और ये टमाटर के ऊपर ही सारे मसाले डाल दिए थे जितने चाहिए होते हैं। रेडी हो चुकी थी ग्रेवी और बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही थी इसमें, बहुत अच्छी सी ग्रेवी बनकर तैयार थी। इसके ऊपर इसके बाद आगे की प्रोसेस मेरे हाथ में थी। वैसे हम इसे हमेशा मटर मशरूम बनाते हैं, लेकिन आज बिना मटर का बनाया था। ये भी बहुत बढ़िया बना था। इसे थोड़ी देर ऐसे भुनने के बाद, मसाले में भूनने के बाद, फिर उसके बाद इसमें पानी डाल देना है अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से। पानी बॉयल करके गर्म पानी डाला है इसमें। रेडी है हमारा मशरूम। अब मैं इसे थोड़ा धनिया पहले तो डाला हुआ है, अब थोड़ा सा इसे गार्निश करूँगी धनिया से। हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। आज vaishu स्कूल नहीं गई, सुबह के दस बज रहे, vaishu स्कूल नहीं गई। आज मैंने वीडियो अपलोड नहीं कर रखी। मेरी आँख में ना आईना हो रखा है, देखिए दाना हो रखा है, बहुत दर्द कर रहा है, मतलब आँखें बंद करने में दर्द हो रही है। आईना कहते हैं इसे। ये भाई इसकी दवाई है, तो मतलब क्या होम रेमेडी हो सकती है इसके लिए, प्लीज़ मुझे बताइएगा। वैसे तो ये कहता है कि चार पाँच दिन में अपने आप से ठीक हो जाता है, चार पाँच दिन लगते हैं इसे, कभी कभी एक हफ्ता भी लगता है इसे ठीक होने में। और वो वही खेल रही है। vaishu स्कूल नहीं गई, इसे भी कोल्ड कफ वगैरह हो रखा है तो इसलिए स्कूल नहीं भेजा। और आज हाँ पापा पापा जी आज घर को चल चुके हैं, जा चुके हैं। वैसे तो ज़्यादा दिन तक रहने वाले थे, वैसे तो अभी ज़्यादा दिन के लिए आए थे, लेकिन घर में बच्चों की ना थोड़ी सी तबीयत ख़राब हो रही है तो पापा को पापा का मन नहीं लगा यहाँ, इमीडिएटली उन्हें जाना पड़ा, तो वो आज घर को जा चुके हैं। और ये वीडियो आपके पास शायद आज दिन में तक आएगी। चलिए बस आज की वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, नमस्कार। और हाँ, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा इस आईने की ना कोई होम रेमेडी है तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। Bye bye.